हेलो फ्रेंड्स, दुर्गा अष्टमी की आप सभी को बहुत सारी शुभकामनाएँ। अष्टमी हो या नवमी, कन्याओं को भोजन कराना हो तो सबसे पहले प्रसाद वाला हलवा ही याद आता है। तो वही प्रसाद वाला हलवा आज हम बनाएंगे बिल्कुल परफेक्ट माप से, वो भी बिना चाशनी के। बिल्कुल आसान रेसिपी है, तो चलिए शुरू करते हैं। तो सबसे पहले कढ़ाई में डालेंगे हम आधा कप घी। ये देसी घी लिया है मैंने और ये मेल्ट किया हुआ लिया है, जमा हुआ नहीं लिया है। और अब डालेंगे इसमें सूजी। बारीक वाली सूजी ली है मैंने, वो भी आधा कप ही ली है। हमें सारा मेजरमेंट एक कटोरी से करना है। आप कोई भी एक कटोरी सेलेक्ट कर लें, उसी से सारा मेजरमेंट कर लें। तो सारी चीज़ें मतलब सूजी, घी और चीनी हमने आधा आधा कप ही लेनी है। ये बिल्कुल परफेक्ट नाप है। आप इससे देखेंगे बहुत ही बढ़िया हलवा बनेगा। और पानी कितना लेना है वो हम आगे चल के देखेंगे। तो पहले इसको बिल्कुल लो फ्लेम पे हमें भूनना है। एक मिनट तक भूनूंगी मैं इसे यहाँ पे। कलर नहीं चेंज करना है हमें आज इसका, क्योंकि Suji ka halwa सफ़ेद सफ़ेद जो होता है ना, बड़ा शानदार वाला कलर जो आता है, वैसे ही बनाएंगे। तो एक मिनट हो चुका है यहाँ पे। तो इसी वक्त मैं यहाँ पे डाल रही हूँ एक चम्मच बेसन। बेसन डालने से जो इसका स्वाद, इसका टेक्सचर और इसका कलर आता है ना हलवे का, वो बहुत ज़बरदस्त आता है। तो ये कभी भी ना स्किप करें। आप जब भी Suji ka halwa बनाएं तो एक चम्मच उसमें बेसन ज़रूर डालें। तो बस अब इसे रोस्ट करते जाना है हमने। तो देखिए करीब पाँच से छः मिनट तक मैंने लगातार चलाते हुए इसे सेका है। तो आप देख सकते हैं कलर बिल्कुल हल्का सा चेंज हुआ है। तो हमें ज़्यादा कलर बिल्कुल नहीं चेंज करना है, इसलिए लो फ्लेम पे भूनना है। और देखिए इस तरह से मैं टैप कर रही हूँ ना, तो ये घी ऊपर आ रहा है। जब सूजी सिक जाती है ना तो वो नीचे तले में बैठ जाती है और घी ऊपर आता है। यही इंडिकेशन है सूजी के सिकने का। अब ये वही कप है जिससे मैंने घी नापा था, यानी कि ये मेज़रमेंट वाला आधा कप माप वाला कप है। इसी से हम सारा मेज़रमेंट कर रहे हैं। तो अब मैं इसी से पानी डालूंगी। मैंने दूसरे पैन में रख दिया था गर्म होने को, गर्म पानी ही डालेंगे। तो यहाँ मैं टोटल चार कप पानी इसमें डालूंगी, मतलब आधा वाला चार कप। तो तीन कप मैंने यहाँ पे डाल दिए हैं और गर्म पानी ही डालें, ध्यान रखें साइड से डालें, बहुत उछलता है इस तरह से। धीरे धीरे ही इसे मिक्स करें। आप देखेंगे थोड़ी देर में ये सूजी फूल जाएगी क्योंकि हमने गर्म पानी डाला है। ये देखिए फूलती जा रही है और इस तरह से बबल्स उठ रहे हैं। तो ध्यान रखें, या तो ऊपर एक प्लेट रख लें ताकि आपके छींटे ना लगे। तो अब गाढ़ी हो चुकी है थोड़ी, तो मैं यहाँ पे एक कप पानी, यानी कि वही आधा कप वाला जो मेजरमेंट वाला कप है, वही आधा कप वाला कप में और डाल रही हूँ यहाँ पे। इससे क्या होगा कि जो सूजी है फूल तो चुकी है पहले ही, लेकिन जो Suji ka halwa आपने देखा होगा काफ़ी देर तक जब पड़ा रहता है तो एक चक्की सी जम जाती है। तो ये आधा कप जो मैंने डाला है, इसको डालने से वो चक्की सी नहीं जमेगी। आप जब भी खाएंगे ये हलवा तब तक सॉफ्ट ही बना रहेगा। तो ये देखिए सूजी फूल चुकी है पूरी और एकदम गाढ़ी नहीं हुई है। बस इसी वक्त हम यहाँ पे डाल देंगे चीनी।
तो चीनी भी मैंने आधा कप ही लिया है, वही आला आधा कप उसी से नाप लिया है। तो इन तीनों चीज़ों के मेज़रमेंट सेम रहेंगे। अगर आप चीनी ज़्यादा कर देंगे ना तो एक तो कलर चेंज हो जाएगा इसका और ज़्यादा मीठा अच्छा भी नहीं लगता है ये हलवा। तो आप अब देखेंगे चीनी डालने के बाद इसका कलर और भी प्यारा आएगा और हम इसके बाद एक चीज़ और डालेंगे जिससे कलर और भी प्यारा लगेगा। तो अब बस इसे मिक्स करना है चीनी को और यहाँ पे मैं डाल रही हूँ Kishmish ताकि ये अच्छे से फूल जाए अंदर जाके इसके साथ पक करके। और अब डालेंगे केसर वाला पानी। मैंने पहले ही गर्म पानी में भिगो के रख दिए थी केसर को। इससे जो कलर आएगा ना बहुत ही प्यारा, ना तो ज़्यादा येलो होगा और ना ही ज़्यादा वाइट रहेगा, बिल्कुल लाइट येलो कलर आएगा, बहुत ही प्यारा लगता है वो कलर हलवे का। जो भंडारे में मिलता है, आपने कभी देखा होगा मंदिरों में जो मिलता है, बस वैसा ही कलर आएगा। अब मैंने एक तड़का पैन में एक बड़ा चम्मच घी डाल दिया है, तो हम यहाँ पे ड्राई फ्रूट्स फ्राई कर लेंगे हल्के से। फ्राई मैं इसलिए कर रही हूँ क्योंकि जब हम हलवा खाते हैं तो उसमें क्रंचीनेस बनी रहती है फ्राई करने से। अगर हम वैसे बिना फ्राई करे ही डालते हैं तो वो नरम हो जाते हैं थोड़े से, उसका जो पानी होता है वो सोख कर लेते हैं और नरम हो जाते हैं। इस तरह से फ्राई करने से ये नरम नहीं होते हैं, लास्ट तक क्रंचीनेस बनी रहती है। आप चाहें तो इन्हें पहले भी फ्राई कर सकते हैं, जो हमने सबसे पहले घी गरम किया था उसी में फ्राई कर सकते हैं। अब देखिए अच्छे से फ्राई हो चुके हैं, गैस बंद कर देते हैं और इन्हें डाल देते हैं हलवे में। और चूँकि हमने तो पहले ही डाल दिया था तो ये वाला घी मैं नहीं डाल रही हूँ इसमें, क्योंकि अभी जब हम इसे पकाएंगे तो ये जो हलवा है घी छोड़ता जाएगा। अच्छे से मिक्स करेंगे और यहाँ पे डाल रही हूँ मैं इलायची पाउडर। तो तीन इलायचियों को मैंने कूट लिया था। इस हलवे में इलायची का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है, ज़रूर डालें ये। और बस अब इसे पकाएंगे करीब एक से डेढ़ मिनट तक, तक ताकि ये जो हमने घी डाला है ना वो किनारे पे ना आ जाए जब तक ये घी छोड़ ना दे हलवा और जो कच्चापन है सारा इसका वो निकल जाए। तो बहुत ही बढ़िया टेस्ट आएगा उससे। जो हम जो एक दो मिनट पकाएंगे ना लास्ट का, बिल्कुल लो फ्लेम पे पकाएंगे धीरे धीरे। तो आप देख सकते हैं मेरे करीब मेरे को दो मिनट हो चुके हैं, किनारों पे घी आ चुका है और हलवा एकदम बढ़िया बन के तैयार हुआ है। तो चलिए अब सर्व कर लेते हैं इसको। तो अब अष्टमी नवमी पे प्रसाद के लिए आप इसी तरह बनाएं हलवा, बहुत ही टेस्टी बनता है। और आधा कप सूजी से देखा आपने कितना सारा हलवा बनके तैयार हो जाता है और टेक्सचर आप देख रहे हैं, कलर देख रहे हो कितना प्यारा आया है। और जो हमने मेज़रमेंट लिया है तीनों चीज़ों का बिल्कुल परफेक्ट मेज़रमेंट है। आप इस मेज़रमेंट से बना के देखेंगे तो आपका हलवा कभी भी नहीं बिगड़ेगा, beginners भी बना सकते हैं। तो मैंने इसे ऊपर से काजू बादाम और केसर से गार्निश कर दिया है। हलवा बिल्कुल तैयार है, देखते ही मुंह में पानी आ जाए ऐसा बनना चाहिए हलवा, और आज ऐसा ही बना है।
तो फ्रेंड्स, रेसिपी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ लाइक कर देना। एक बार फिर आपको अष्टमी की बहुत बहुत शुभकामनाएं। तो फिर मिलूंगी मैं आपसे एक नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।